हेलो दोस्तों, shipping updates में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे कि जिनको e learning करना है और उनके फेस वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम आ रही है तो वो लोग अपना फेस वेरीफाई कैसे करेंगे। सबसे पहले तो आपको अपना फ़ोटो और signature डीजी प्रोफाइल में अपलोड कर लेना है और अपलोड जिन्होंने नहीं किया है हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप लोग video देख लीजिएगा कि फ़ोटो और signature कैसे अपलोड होता है डीजी प्रोफाइल में। और जिनका अपलोड है फिर भी उनको प्रॉब्लम आ रही है e learning करने में फेस वेरिफिकेशन के लिए, तो हम लोग चलिए देख लेते हैं कि हम लोग अपना फेस वेरिफिकेशन कैसे करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। चलते हैं हम लोग फायरफॉक्स में और वहाँ डालते हैं dg shipping. फायरफॉक्स में हम लोग dg shipping डालेंगे। उसके बाद ये देखिए dg shipping की वेबसाइट हमारे सामने खुल के आ गई है और हम लोग ये एकदम लास्ट में आएंगे exit exam में, सबसे लास्ट में आएंगे exit exam लिखा है ये, इस पर क्लिक करेंगे हम लोग। इसको ओपन करते ही हमारे सामने ये देखिए ये पेज खुल के आ गया। यह स्टूडेंट लॉगिन, यहाँ हमें कुछ नहीं करना है, हमें नीचे आ जाना है थोड़ा से नीचे। ये देखिए सेकेंड रो में नीचे सेकेंड में exit exam जो है, exit exam पे हम लोग चलेंगे सीधा। exit exam पे जाने के बाद में ये देखिए exit exam operational instruction है ये सब सारा, उस पर हम लोग नहीं जाएंगे। टाइमिंग क्या रहेगी, क्या क्या रहता है उस पर हम लोग नहीं जाएंगे, हम लोग सीधा आएंगे। ये दो नंबर पे देखिए क्लिक this link, ये लिंक जो दिया है इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे यहाँ से, या तो आप लोग कहीं लिख लीजिए, बस इतना ही काम है यहाँ से। उसके बाद हम लोग बैक करें, इसको हम लोग सबसे पहले कॉपी कर लेते हैं यहाँ से लिंक को, और उसके बाद में इसका काम खत्म हो गया, हम लोग नए टैब पे चलेंगे। अब बेसिकली हमको ये लिंक चाहिए था, ये लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, आप वहाँ से भी डायरेक्ट चले जाइएगा। ये लिंक हम लोग यहाँ पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद में इंटर मारते हैं, इसको इंटर करते हैं हम लोग। ओके करने के बाद ये देखिए हमारा सामने ये पेज खुल के आ गया, लॉगिन है। इसमें हम लोग अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे। यूज़र नेम में हम लोग अपना इंडोस नंबर डालेंगे और पासवर्ड में भी अपना इंडोस नंबर ही डालेंगे, जो हम लोग डीजी प्रोफाइल खोलने के टाइम डालते हैं वही इंडोस नंबर डालेंगे और वन लगा देंगे आगे, वन लिख के इसको लॉगिन कर लेंगे। इंडोस नंबर लिखा, उसके बाद में लॉगिन कर लेते हैं इसको हम लोग, don't save कर देते हैं। ये देखिए हमारे सामने खुल के आ गया। सबसे पहले होम पेज है, ये देखिए सेकंड में वेरीफाई प्रोफाइल फ़ोटो है, ऐड photo है, चेंज signature है। हमारा इतना ही काम है, इसको देख लेते हैं हम लोग। वेरीफाई प्रोफाइल फ़ोटो में हम लोग जाएंगे।
उसके बाद में लाइव इमेज है, स्टार्ट वेब कैम करेंगे और कैप्चर पे आएंगे हम लोग। स्टार्ट वेब के बाद हम लोग देख लेंगे फ़ोटो ठीक है, कैप्चर कर लेंगे हम लोग इसको। करने के बाद हमारी फ़ोटो यहाँ आ जाएगी। ये देखिए हमारी फ़ोटो आ गई, देखेंगे फ़ोटो ठीक है तो इसको वेरीफाई कर लेंगे हम लोग। ये होने के बाद हम लोग ऐड फ़ोटो में आएंगे। ये ऐड फ़ोटो है, इसमें आएंगे ऐड फ़ोटो में। ऐड फ़ोटो में ये देखिए यहाँ तीन फ़ोटो हमारी लाइव जो है लगेगी, additional three live image for facial recommendation purpose के लिए। तो हम लोग स्टार्ट वेब कैम में जाएंगे और हमारी फ़ोटो आएगी। इसके बाद में हम लोग कैमरा अलाउ कर देंगे। हमारी फ़ोटो आ गई है, देखिए इसमें हम लोग कैप्चर इमेज पे जाएंगे, कैप्चर इमेज कर लेंगे। हम देखेंगे हमारी फ़ोटो ठीक लग रही है, अपलोड फ़ोटो में कर देंगे। अपलोड फ़ोटो करने के बाद में ये देखिए ऊपर आ गया फ़ोटो अपडेटेड सक्सेसफुली, ऊपर देख लीजिए फ़ोटो अपलोड हो गया है अच्छे से। फिर हम लोग दूसरा फ़ोटो ऐसे कर लेंगे, स्टार्ट वेबकैम में जाएंगे, कैप्चर करेंगे फ़ोटो, फ़ोटो ठीक लगेगी, अपलोड कर देंगे इसको। बाद में भी अगर हमें नहीं समझ में आ रहा है, नहीं हमारा फ़ोटो ठीक लग रहा है, तो फिर से हम लोग स्टार्ट वेबकैम में जाके फिर से हम लोग सही कर लेंगे। हमारी ये फ़ोटो देखिए, ये भी अब फ़ोटो अपडेटेड सक्सेसफुली, ये भी हमारे दोनों फ़ोटो अपडेट हो गई है। ये तीसरा भी कर लेंगे हम लोग, स्टार्ट वेबकैम में जाएंगे, उसके बाद में कैप्चर फ़ोटो में जाएंगे, कैप्चर कर लेंगे इसको, उसके बाद में अपलोड कर देंगे इसको हम लोग। अपलोड करने के बाद में ये भी, ये देखिए ये तीनों फ़ोटो हमारी फ़ोटो अपडेटेड सक्सेसफुली तीनों हो गई है। अगर फिर भी हमको कोई दिक्कत आ रही तो हम लोग ये रिपोर्ट इशू है इसमें जाएंगे, रिपोर्ट इशू कर लेंगे, ये सब्जेक्ट में लिख देंगे हमको क्या दिक्कत आ रही है, और मैसेज हम लोग मैसेज करके इसको जस्ट सेंड कर देंगे अगर हमें कुछ प्रॉब्लम आ रही तो। हमारी तीनों फ़ोटो सक्सेसफुली अपलोड हो, हो गई है। अगर हम लोग को अपना signature भी चेंज करना है, signature में भी दिक्कत आ रही है, तो यहाँ हम लोग चेंज signature पे आएंगे, signature भी चेंज कर लेंगे। Upload scan passport and signature photo verification के लिए यहाँ हम लोग अपना पासपोर्ट की कॉपी स्कैन करके यहाँ ब्राउज़ कर लेंगे, यहाँ अपलोड कर देंगे। जो signature वाला पेज है वो वाला पेज, पासपोर्ट पे जो signature वाला पेज रहता है वो वाला अपलोड करेंगे। यहाँ हम लोग signature एक पेपर में करके उसको यहाँ अपलोड कर देंगे, क्योंकि दोनों मैच करेंगे वेरीफाई करने के लिए। उसके बाद में जस्ट यहाँ अपलोड signature पे जाएंगे और अपलोड कर देंगे। और हमें कुछ प्रॉब्लम है तो हम लोग यहाँ रिपोर्ट इशू में जाके रिपोर्ट भी कर सकते हैं। रिपोर्ट इशू में गए, इशू रिलेटेड विथ, ये देखिए कि exit exam में आ रहा है कि कैश में आ रहा है कि e-learning में, किस में आपको दिक्कत आ रही वो चूज़ कर लेंगे। इशू में इशू ही है, उसके बाद मैसेज, यहाँ मैसेज हम लोग लिख सकते हैं अपना, हमें क्या दिक्कत आ रही है, उसके बाद सबमिट कर देंगे बस इसको। उसके बाद हम लोग चेक स्टेटस में देख लेते हैं, अगर फ़ोटोज़ और जो है हम लोग चेक स्टेटस पे जाके देख लेते हैं, कुछ हमें दिक्कत है, हमारा signature जो हम लोग अपलोड किए हैं तो यहाँ आ जाएगा, हम लोग कुछ नहीं किए तो यहाँ नॉट अप्ली अप्लाइड बिफोर है, अगर अप्लाई किए रहेंगे तो यहाँ स्टेटस आ जाए, क्या दिक्कत है। लिंक हम जो है डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप लोग वहाँ से भी डायरेक्ट अपना फ़ोटो और signature अपलोड कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching.